दोस्तों राम राम, ढेरों शुभकामनाओं के साथ मैं और आप live live cut live chat ऊपर टॉप चैट को हटाओ। चले तो आइए मित्रों, अब सीधी सी बात, नो बकवास, और सीधा सा बात यह है कि संधि में हम चल रहे थे और संधि में हम यहां देख रहे थे कि संधि कहते किसे हैं, संधि किसे कहा जाए। इसी चीज को रख रखते हुए हम यहाँ पर शुरुआत करते हैं संधि का। यहाँ पर व्यंजन संधि पे आ गए थे हम लोग। व्यंजन संधि में भी हम इश्चुत्व संधि देख चुके थे। एक बार मैं फिर से इसको रिकॉर्डिंग कर देता हूं। इश्चुत्व संधि क्या होती क्या है, इश्चुत्व संधि। अब का सब इश्चुत्व संधि क्या होती है, सबसे पहले उसे एक बार समझ लें। एक संस्कृत में एक सूत्र होते हैं। एक्चुअल में क्या, संस्कृत में विशेष रूप से सूत्र बनाए गए हैं। सूत्र का मतलब है नियम, नियम बनाए गए हैं। ये नियम इसीलिए बनाए गए हैं ताकि किसी भी प्रकार की कोई वाद विवाद ना हो। तो कहा स्तो इश्चुना श्चु, ऐसा एक सूत्र बनाया गया और ये क्या कहता है उस पर भी बात करें। ये सूत्र कहता है कि स एवं तय वर्ग, तय वर्ग का मतलब तय, थ, द, ध, न के बाद या पहले क्या हो, स या च वर्ग हो। हो च वर्ग का मतलब च वर्ग हो तो क्या होगा, तो प्रश्न है ना, तो क्या होने वाला है, तो स एवं तय वर्ग, तय वर्ग को क्रम से क्रम से स एवं च वर्ग होगा, च वर्ग होगा। कैसे हो भाई, प्रश्न ये ना, कैसे हो? तो यहां पर जब हम चलेंगे तो यहां देखना होगा स, त, थ, ध, ध, न। अब मैं यहां जाऊं और यहां दिखाई दे रहा है स, त को च, यहां पर छ, यहां पर ज, यहां पर च छ ज झ और य। अब इस तरह से हमारे पास संधि विशेष में आया कि इस संधि में तो क्या होगा, क्या होगा ही केवल वही कि जो कि हम ये चाहते हैं। नियम क्या है, कहा स, स मतलब दंतव्य से, और तय वर्ग का कोई भी वर्ण आए और उसके बाद या पहले स या च वर्ग का आ रहा हो तो स और च वर्ग नहीं बदलेगा, बदलेगा क्या, स एवं तय वर्ग में बदलाव आएगा, वो भी क्रम से। कहां क्रम से? स के स्थान पर श, त के स्थान पर च, थ को छ, द को ज, ध को झ, न को य होगा, तब जाकर के हमारे यहां पूर्ण होगा। अब इसी चीज को हम और ढंग से समझते हैं। कैसे समझें, तो उदाहरण रखते हैं। एक उदाहरण है मेरे पास, वो देखें क्या उदाहरण है। उस उदाहरण में हम चलें और देखेंगे यहां, तो हमें यहां आ रहा है रामस चय, और एक है मेरे पास तोड़ना है, एक जोड़ो एक तोड़ो। एक है हरिस सेते, जोड़ना भी है, और फिर हमारे पास यहां पर फिर मेरे पास है सत चरित्रम, सतचरितम, और एक है सतचरित्रम। सातवां मेरे पास है उद सज्जन, दूसरा है मेरे पास उज्जवल। अब जब हम इसको रामस्य को जोड़ेंगे तो क्या जुड़ेगा वो बात करते हैं। च नहीं बदल रहा, बदल रहा है स, तो क्या आएगा रामश्च। और यहां पर जब मैं तोड़ूं तो क्या टूट रहा है, रामश्चिनोति।
कहा इसे तोड़ने पर इस स के स्थान पर यही स क्यों हुआ? अरे नियम ने कहा ना, नियम क्या कह रहा है? स और त वर्ग के स्थान पे ही स और च वर्ग होगा। अब होगा तो उस पे चलते हैं। यहां पर मैं जोड़ू इसे तो स है के बाद में क्या हो रहा है? हरिशेते। इसको तोड़ेंगे तो क्या टूट रहा है? हरिश्चेत। इसको जोड़े तो सच्चरितम, और इसको तोड़े तो यानी संधि विच्छेद। तोड़ने का मतलब संधि विच्छेद करना है, है ना, कुछ और नहीं तोड़ना है, हमें शब्दों को तोड़ जो है जोड़ना और तोड़ना है। अब हमारे पास इस संधि में द के स्थान पर क्या होता है? द के स्थान पर जय होता है, ये ध्यान रखना होगा। तो जय होगा तो सज्जन, और यहां पर हमें तोड़ना है तो उद, संधि विच्छेद किया तो ज्वाला, उद ज्वाला। और लेकर के आप सम, समझ सकते हैं यहां पर कि यज धन ने क्या बनाओगे और इसका संधि विच्छेद क्या करोगे। यहां मेरे पास एक और पद है, ये रहा, और एक पद मेरे पास ये है। अब इसको थोड़ा सा देख के चलो, यहां पर यह है, ये यह है भाई, और ये जय है, और ये न है। जय का बदलाव क्यों नहीं होगा? क्योंकि हमने यहां साफ शब्दों में पढ़ा कि च वर्ग वर्ण नहीं बदलेगा, इसमें बदलेगा तो कौन सा बदलेगा? तय वर्ग ही बदलेगा। तो तय वर्ग कौन सा है? न। अब न के स्थान पर पांचवा वर्ण च का कौन सा है? यही होगा। अब दोनों को यदि मैं मिला दूं, जय और य को मिलाऊं तो क्या बनेगा? यज्ञ। अब इसको तोड़ दो, संधि विच्छेद है, यज धन न। इसे तोड़ें। जब मैं इसको तोड़ना शुरू करता हूं तो क्या बन रहा है? याच धन ना, और यहां संधि विच्छेद किया हुआ है, जोड़ू तो ये लीजिएगा। तो इस तरह से हम जब रूपों को देखेंगे तो हमारे यहां नजर आएंगे। अब एक प्रश्न बना लेते हैं ताकि हमें ध्यान रहे। प्रश्न ये पूछ लिया, स्तुत संधि है, प्रश्न पूछने में पीछे हटेगा क्यों परीक्षक? वो पूछ रहा है यज धन न इत्यस्य संधि पदम अस्ति, संधि पद बताओ। अब मैं संधि पद बताऊंगा तो मुझे चार ऑप्शन भी चाहिएंगे। देखिए ए बी सी डी। अब चार जब ऑप्शन होंगे तो मेरे पास एक तो होगा यजन, एक होगा मेरे पास याजन, एक होगा मेरे पास यज्ञ और एक होगा मेरे पास यजना। तो ऐसी स्थिति में आपको आंसर देना है कि यहां यज्ञ होगा। कौन सा होगा? यज्ञ होगा। धीरे धीरे आपको यहां पर इस संधि के बाद में हम जब संधि में आगे बढ़े तो हमें यहां दिखाई एक और दे रही है, नाम है उसका स्तुत्व संधि। स्तुत्व संधि पे जब आप जाते हैं तो क्या नजर आता है? वह स्तुत्व संधि है, नाम क्या है? स्तुत्व संधि है। अब स्तुत्व संधि को हम लेकर के जाएं तो हमें यहां समझ में आएगा, क्या आएगा वो भी देखो। सूत्र है इसका स्टुना स्टु, स्टुना स्टु। क्या कहता है ये, इसका अर्थ भी जाएं और देखें। ये कहता है स एवं त वर्ग के योग में स एवं त वर्ग होने पर पर क्रमशः क्रमशः स एवं त वर्ग त थ द ध न के स्थान पर क्या होने वाला है? स एवं ट वर्ग होगा होगा। देखते हैं कैसे होगा। स, त, थ, द, ध, न। इस स के स्थान पर मूर्धन्य स, ट, ठ, ड, ढ और ण। अब उदाहरण की ओर हम चलें और देखेंगे कि वो क्या करने जा रहा है। उदाहरण को समझने के लिए हमें सूत्र को समझने के लिए उदाहरण की आवश्यकता होगी, उसके बिना हम करेंगे कैसे? तो ऐसी स्थिति में हम इसको उदाहरण बनाते हैं, एक को तोड़ो एक को जोड़ो। चलिए मैं यहां पर एक तो मैं यहां टूटा हुआ रख देता हूं और एक जुड़ा हुआ, है ना। जब तक हम टूटे हुए जुड़े हुए में नहीं देखेंगे तब तक हमारा होगा कैसे। तत्, टीका और उदाहरण रखते हैं हम और फिर इन्हें जोड़ेंगे, तोड़ेंगे फिर जोड़ेंगे, जोड़ेंगे फिर तोड़ेंगे, और इसी जोड़ तोड़ जोड़ का ही नाम ही संधि है। सस धन थ, अधिस धन थाता। उदाहरण में ले हम थ का हो गया, तो अब लेते हैं हम सट धन ट है, ट को तो बदलाव होगा ही नहीं, जो बदलाव होना है वो द में होना है, तो उदाहरण को हम यहाँ बदल दिया, हमने यहाँ लिख दिया हमने उद धन डयनम। यहाँ उदाहरण हम रखेंगे, बस थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करके चलेंगे, बहुत कुछ मिल जाएगा। जैसे कि उदाहरण है चक्रीन, ढोक से, और भी ऐसा रखें क्या जिससे हमें और ध्यान में पड़ जाए उदाहरण में। तो इन चीजों को देखने के लिए हमें थोड़ा सा समझना होगा हर चीज को कि साहब इसका बनाऊं तो क्या बनेगा। यहाँ से था, इस से को रामस षष्ठ बन गया। संधि कौन सी? स्तुत्व। इसको तोड़ा जाए तो रामस धन टीका, टीकते।
टीकते मतलब रचना करना, टीकने मतलब टीका करता है, रचता है। अब यहां पर स हो गया, ट आगे है, तय को क्या हो जाए? ट, तो तट्टिका वह रचना, तट्टिका वह रचना। यहां स था तो बदलाव किसमें आएगा? इस थ में। क्यों? क्योंकि तय वर्ग का ही वर्ण बदलेगा। तो क्या बनेगा? सस ठा, सस ठा। और इसमें भी क्या बदलेगा? थ बदलेगा। और क्या बनाऊं? अधिष्ठाता। यहां पे क्या रखूं? उड्डयन, तो उडयनम। और यहां क्या रखें हम? चक्रीण ढोक से है क्या? तो चक्रीण ढोक से में हम चक्रीण ढोक से। ये सारे उदाहरण किसके बन गए? ष्टुत्व संधि के उदाहरण हैं। अब कहा कुछ और भी उदाहरण हैं, वो भी देखो। जैसे सट नाम, सट नवती, संख्या है कि नहीं है? अरे नवती संख्या है, नब्बे और छह छियानवे। तो यहां पर जब हम रूप बनाएंगे तो नाम क्या बन रहा है? सणनाम। और यहां क्या बन रहा है? सणनवती, सणनवती। इस तरह से रूप ये बना किसमें? ष्टुत्व संधि में। कहा इसी तरह एक संधि और है जिसका नाम है जसत्व। जसत्व संधि क्या होती है? परीक्षक इस पे बहुत ज्यादा ध्यान भी देता है, आइए हम भी ध्यान देंगे। और सूत्र है, सूत्रों से चलेगा, झलाम जसो अंते। अच्छा, कुछ बच्चों का हमेशा ध्यान होता है सर सूत्र कितने एक हैं ये, तो मित्रों सूत्रों पे ना जाकर के संधि पे जाओ कि संधियां कितनी हैं। क्योंकि यदि सूत्रों की बात करेंगे तो संस्कृत में अष्टाध्यायी और अष्टाध्यायी में तो करीबन तीन हजार नौ सौ से अधिक सूत्र हैं। तो थोड़ा सा हमें यहाँ ध्यान रखना होगा कि हम ऐसी कोई भी दिमाग में नहीं डालें जिससे कि हमें समस्या उत्पन्न हो।
ये सूत्र क्या कहता है, अर्थ देखिए। अर्थ कहा, जब पूर्व पद के अंत में अंत में किसी भी वर्ग का किसी भी वर्ग का क्या हो, फिर से देखो, पूर्व पद, पद मतलब शब्द, शब्द के अंत में क्या हो, किसी भी वर्ग का प्रथम वर्ण या द्वितीय वर्ण, तृतीय वर्ण, या लगाते चलें ताकि ध्यान रहे कि या लगाया है, या तृतीय वर्ण या चतुर्थ वर्ण एवं से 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 है, से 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 है वर्णों में से कोई भी वर्ण हो तथा बाद वाले पद का प्रथम वर्ण किसी भी वर्ग का किसी भी वर्ग का वर्ग का तृतीय वर्ण या चतुर्थ वर्ण या पंचम वर्ण, पांचवा, अथवा ये वे रे ल है वर्णों में से वर्णों वर्णों में से कोई भी वर्ण आए, वर्ण हो या कोई भी स्वर हो तो पूर्व पद का अंतिम वर्ण अपने ही वर्ग का अपने ही वर्ग का तृतीय अर्थात तीसरा वर्ण बन जाता है। इसे जसत्व संधि कहते हैं। अब आ जाओ समझने के लिए। सूत्र तो छोटा सा था, जलाम जसवंते, कितना छोटा सा सूत्र था, लेकिन सोच के देखिएगा, इसका अर्थ देखिएगा हिंदी में कितना बड़ा हुआ है। क्या कहा, जब पूर्व पद या शब्द के अंत में किसी भी वर्ग का या तो क्या हो प्रथम वर्ण, या फिर क्या हो दूसरा वर्ण, या तीसरा वर्ण, या चौथा वर्ण, और ये ये भी ना हो तो स स स है में से कोई सा भी वर्ण पूर्व पद के अंत में हो, और फिर क्या हो कि बाद वाला जो पद है उसका प्रथम वर्ण क्या हो, किसी भी वर्ग का या तो तीसरा वर्ण हो या चौथा वर्ण हो या फिर पांचवा वर्ण हो। यदि ये वर्ण नहीं है तो ये व रे ल है में से कोई वर्ण हो, कहा साहब ये भी नहीं है तब क्या करूं, तो कहा साहब ये भी नहीं है तो कोई स्वर होगा तो क्या होगा, पूर्व पद का अंतिम वर्ण अर्थात पूर्व वर्ग का जो अंतिम वर्ण है वो अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाएगा। कौन से में? तीसरे में। कहा ये तो बहुत बड़ा हो गया, इसको छोटा कैसे करें? आइए इसको छोटा और सरल कर देते हैं। माहेश्वरी सूत्र याद रहने चाहिए जो कि मैंने पढ़ाए थे आपको। सबसे पहले लाओ झल, यानी ये कहां होंगे? पूर्व पद के अंत में, अंत में होंगे। कौन? झल। झल का मतलब है किसी भी वर्ग का पहला वर्ण, दूसरा वर्ण, तीसरा वर्ण या चौथा वर्ण, या फिर क्या हो, से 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 है हो। तो हम कै की लाइन में चलते हैं, कै ख गे घ, ये लो साहब। और कै का उच्चारण कंठ है, इसलिए है भी कहां रखेंगे, इसी के साथ में ही, इसका भी उच्चारण स्थान तो वही है। फिर कहा दूसरा लाए च की लाइन में, तो च छ ज झ। अब च का ही उच्चारण किसका होता है, स का होता है। फिर लाओ ट ठ ड ढ, और ट की लाइन की तरह ही उच्चारण होने वाला देखना होगा। का सब स स स तो है, मगर यहां तो कुछ रखूं तो क्या रखूं, तो आप भूले ना, क्योंकि आपका ये जो स है ये भी मूर्धन्य है। फिर कहा प फ ब भ, तो कहा आपका जो स स स है, एक कौन सा रह गया है, पे। बोले पे का ये कैसे हो सकता है, यहाँ पे का उच्चारण स्थान होठ है, ये तो दंता है, अब दांत से उच्चारित होने वाले तो यहाँ है ही, आए ही नहीं, तो ऐसी स्थिति में गलती हो जाएगी बहुत बड़ी। क्यों हो जाएगी उसका ध्यान रखो, कौन सा वर्ण कहाँ चलेगा। कहा सब ये तो कंठ वाले, और ये किसके, तालु के, और यहां पर ये जो है, ये जो दिखाई दे रहे हैं ये किसके हैं, ये सब मूर्धा है। तो प वर्ग में तो आया ही कहां, क्योंकि प का वर्ग का तो उच्चारण स्थान ओष्ठ होता है, तो ऐसी स्थिति में ये तो नहीं आएगा, ये यहां नहीं आएगा। तो कहा तो प अंतिम लाइन होती है, अंतिम होती है तो हटाओ फिर इसे। तो पहले लाओ कौन सा लाना है, क्या सब तय थे दे धे, अब से रखो, और फिर पे फे बे भे, यही कहा ना। अब क्या हो, बाद में क्या हो, बाद वाले पद में क्या हो, बाद वाले पद में हस वर्ण हो या फिर क्या हो, स्वर हो, कोई भी स्वर हो। तो चलिए हम यहां लेके चलते हैं, यहां पर आ, हम यूं कहें तीसरा वर्ण हो या चौथा वर्ण हो या पांचवा हो, या फिर ये व रे ल है हो, या फिर स्वर हो। यही कहा ना, ये चार सिस्टम ही तो दिए हैं। का सब पहले वाले में मैंने रखा जे ग हो, घ हो, ण हो, चई है हो, क्योंकि है भी हमने यहां रखा उच्चारण की वजह से। इसमें जाऊं जय झ ये, और उच्चारण स्थान एक है, कौन सा है भाई, यह का उच्चारण स्थान भी तो यही है। फिर कहा ड ढ ण, किसका? रे का उच्चारण स्थान। फिर यहां ले आओ आप जो है दे, धे, ने, और वे का, वे का उच्चारण स्थान है कि ले का? ले का। और अंतिम में ले आओ पे, पे, बे, यहां उच्चारण लाएंगे तीसरे से बे, भे, में, और एक और रह गया है, वो क्या रह गया है, वो वे यहां पर रख दिया। इधर से झल, इधर से ये, और कोई भी स्वर हम यहां रख सकते हैं। तो क्या होगा यदि ये स्थिति पूर्व पद में, पूर्व यानी कि पहले वाले वर्ण के अंत में है, इनमें से कोई भी वर्ण, और बाद वाले में इनमें से भी कोई सा भी है, तो ये अपने ही वर्ग के तीसरे में बदलेंगे। तीसरे में का मतलब जस, माय सूत्र कौन सा? दसवा। जय ब ग ड द से, तो जय ब ग ड द से, क की लाइन का तीसरा कौन सा? ग। इसमें कौन सा है? जय। इसका कौन सा है? ड। इसका द, और इसका कौन सा रखूं मैं? ब। तो यहां वर्ग का क्या हो गया है? तीसरे वर्ण हो गए हैं। बहुत अच्छी तरह से सहज सरल समझना होगा। यदि हम नहीं समझेंगे तो यहाँ ये संधि बड़े काम की है, पूरा जोर लगाती है। कहते हैं अपने आप को बदलने में जितना समय नहीं लगता जितने हम लोगों को समझने में लगाते हैं। तो मेरा ये कहना है अपने आप को समझो, दुनिया अपने आप समझ में आ जाएगी। और इसीलिए उदाहरण पे चले। मेरे पास एक उदाहरण है, जगत धन ईस, टर्म्स एंड कंडीशंस लागू है, वाग धन ईस। हम इनमें बहुत जल्दी से संधि कर लेते हैं, बना तो देते हैं, मगर ये बने कैसे, किस संधि में किस नियम के अनुसार बने हैं, ये ध्यान नहीं रखेंगे तो कैसे काम होगा मेरे मित्रों, भाई और बहनों। ऐसे काम नहीं होता। जरा सा हम सारे मिल करके सोचेंगे तब होगा। देखते जाओ, मैं बढ़ाता जा रहा हूं उदाहरण पे उदाहरण, सारे उदाहरण आपको आ रहे होंगे क्योंकि आप लोग तैयारी कर रहे हैं। मगर एग्जामिनर तो बदमाशी कर सकता है क्योंकि आपसे ज्यादा समझदार भी तो है वो। चलिए फिर और उदाहरण बढ़ाएंगे।
पहला है मेरे पास जगदीश। अब इस जगदीश का करना क्या है भाई? जगदीश शब्द में तय किसी वर्ग का पहला वर्ण है और आगे है ई। अब ऐसी स्थिति में जसत्व संधि कहती है कि पूर्व पद में किसी वर्ग का प्रथम वर्ण हो, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ वर्ण हो, या फिर स स स है हो, और बाद में किसी वर्ग का तीसरा वर्ण, चौथा वर्ण, पांचवा वर्ण या य व र ल है या कोई स्वर हो, तो क्या होने वाला है? पूर्व पद का अंतिम वर्ण अपने वर्ग के तीसरे बदलेगा। तो तय का तीसरा क्या है भाई? द। जगदीशः संधि जसत्व वागीश, चाहे वागीश पूछे चाहे वागीशा पूछे, संधि जसत्व। यहां हरि है के बाद में बिल्कुल वाग हरि जसत्व संधि। सुप अंत, सुप अंत, पै को बे, पै को बे, तो सुबंत। कौन संधि? जसत्व। अच अंत अजंत, गुंजायमान ना हो। अरे हमने जी के विशेष पढ़ा है अजंता की गुफाएं। अजंता का नाम का अर्थ शाब्दिक लें, जहां पर आवाज करना निषेध है, इसीलिए तो बनाई गई थी और उसी के नाम पर ही उसको पूरा रखा। तो यहां अजंत शब्द है, उसमें भी कौन सा है ध्यान रखो। सड़ाननः। अभी संधि पे जाना है ना, संधि करते करते समास पे मत पहुंच जाना। जगन्नाथ, देखिएगा यहां पर इस संधि में तय को दय ही होगा। जगन्नाथ, जगन्नाथ किसी और संधि में बनेगा। अभी संधि और पढ़ेंगे जब दिखाई देगा। एतद मुरारी, एतद मुरारी, हाँ हाँ मजा आ गया, एतद मुरारी। तो मित्रों ऐसी स्थिति में जस संधि और उदाहरण रखते हैं। दिक विजय, दिग्विजय क्या बनाऊं इसका? दिग्विजय संधि कौन सी है मित्रों? जसत्व संधि है। दिग्गज, कौन सी है? दिग्गज बन रहा है, बिल्कुल बन रहा है, बन रहा है कि नहीं बन रहा? निश्चित रूप से बन रहा है। हम जब उदाहरण रखते हैं तो बनेगा। कहा सटभ्याम, तो ध्यान रखो छोटा सा भ्याम है, सट शब्द है, ड होगा, षडभ्याम, संधि जसत्व हो गई। और उदाहरण रखो, कहा ऐसी स्थिति में तो मैं जगत धन भ्याम रख लूं तो रख लो भाई, संधि जो कह रही है नियम पे हो आप, नियम के बाहर थोड़े ना जा रहे हो। जगत भ्याम, कौन संधि? जसत्व। तो मित्रों हमने जसत्व संधि जो एक बहुत बड़ी है, हमने तीनों संधियां समझी हैं। किसमें? व्यंजन संधि में। व्यंजन संधि आपको समझ में आ रही है, निश्चित रूप से आप इन्हें ध्यान रखें, नियम को ध्यान रखें, निश्चित रूप से काम होगा। ठीक है मित्रों, और अगली क्लास हम फिर से कर लेंगे। बस आपको इतना सा काम करना है, जितना पढ़ाया वो याद करना आपका काम। ठीक है।